हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान प्लस पर। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपी ट्रिपल एस सी के लिए पेट का अब इंतजार उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों का खत्म होने जा रहा है। जी हाँ, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग इसी सप्ताह उम्मीद है कि PET का विज्ञापन ऑनलाइन कर देगा। है, लेखपाल, जूनियर असिस्टेंट आदि पदों पे करीब पचास हज़ार पदों पे भर्ती होगी और इन सभी की भर्ती प्रक्रिया जो है, पेट की परीक्षा जो है मई में होगी। उसके बाद जून में रिजल्ट जारी करके जुलाई से जो है मुख्य परीक्षा आयोग कराना शुरू कर देगा। तो चलिए हम खबर को देखते हैं विस्तार से। तो आज है चौदह फरवरी और ये खबर है हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग भर्ती 2021 क्लर्क लेखपाल समेत ग्रुप सी पदों पर भर्ती के लिए जल्द होगा पेट, जाने कैसा होगा एग्जाम पैटर्न। तो PET की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों के लिए ये बहुत ही अच्छी खबर है और उम्मीद है कि इसी सप्ताह PET का विज्ञापन भी आपको ऑनलाइन देखने को मिल जाए। तो चलिए हम देखते हैं खबर को थोड़ा सा विस्तार से। यूपी ट्रिपल एस सी की मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के आदेश के बाद उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग UPSSSC बहुत जल्द प्रारंभिक परीक्षा PET 2021 का नोटिफिकेशन जारी करने वाला है। सीएम योगी ने कुछ दिन पहले कहा था कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली के तहत प्रारंभिक अर्हता परीक्षा PET शीघ्र आयोजित कराए। PET शीघ्र आयोजित कराने का आदेश मुख्यमंत्री ने दिया था, उसी के मुताबिक परीक्षा आयोग कराएगा। परीक्षा पूरी तैयारी के साथ कराई जाए और PET का परिणाम भी जल्द जारी किया जाए। आपको बता दें कि इस भर्ती परीक्षा के जरिए उत्तर प्रदेश सरकार के विभिन्न विभागों में खाली पड़े हजारों पदों को भरा जाएगा। कुल मिला के अगर बात करें उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में तो पचास हजार पदों का अधियाचन यूपी ट्रिपल एस सी को मिल चुका है। अगर ये भर्ती करे तो प्रदेश में बहुत से परिवारों में खुशी का माहौल होगा, साथ ही पचास हजार बेरोजगारों को नौकरी भी मिल जाएगी। सबसे पहले प्रारंभिक अर्हता परीक्षा PET होगा, इसके बाद भर्तियों के संबंध में विज्ञापन निकालकर आयोग आवेदन लेगा। PET का स्कोर एक साल के लिए मान्य होगा। इस परीक्षा का आयोजन साल में एक बार होगा। आयोग को भर्ती संबंधी अधिकार विभागों के प्रस्ताव मिल गए हैं। शैक्षिक योग्यता के आधार पर इसे ग्रुप में बांटा जा रहा है, जिससे भर्ती में आसानी हो। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा कराने के बाद भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। तो हमने आपको पहले ही बताया था कि एक ग्रेड पे और जिन भर्तियों की योग्यता सेम है उसकी परीक्षा एक ही होगी। अलग अलग बेंच बहुत सारी परीक्षाओं का परीक्षा विज्ञापनों का नहीं होगा। कुल मिला के मान लीजिए कि यूपी ट्रिपल एस सी को बीस विज्ञापन आए हैं कुल मिला के, जिसमें कि पाँच में ग्रेजुएशन मांगा गया है और सेम लेवल है भर्ती का, सेम पैटर्न है। तो इन पाँचों भर्तियों का जो मुख्य परीक्षा है आयोग एक साथ जोड़ के कराएगा, ना कि हर बीसों विज्ञापन का अलग अलग वो परीक्षा, मुख्य परीक्षा कराएगा। तो इस प्रकार से होगी आपकी ग्रुप में बांटकर इसी प्रकार से होगी भर्ती मुख्य परीक्षा। पीईटी का सिलेबस तय हो चुका है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग UPSSSC द्वारा आयोजित की जाने वाली प्रारंभिक अर्हता परीक्षा का पाठ्यक्रम तय हो गया है। परीक्षा पाठ्यक्रम संबंधी आदेश जल्द जारी कर दिया जाएगा। तो ये चीज़ आपको पहले ही बताई गई थी कि पीईटी का सिलेबस तय हो गया है, इसका पाठ्यक्रम जल्द आपके सामने होगा। दो घंटे की परीक्षा, कुल सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा दो घंटे की होगी, इसमें सौ प्रश्न पूछे जाएँगे। सवाल गल, का गलत जवाब देने पर निगेटिव की व्यवस्था होगी। एक सवाल गलत होने पे एक बटे चार अंक काटे, काटा जाएगा। इसमें कक्षा आठ के स्तर का भारतीय इतिहास, भारतीय आंदोलन, भूगोल, भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय संविधान, लोक प्रशासनिक, सामान्य विज्ञान से जुड़े प्रश्न होंगे। इसके साथ ही कक्षा आठ के स्तर की प्रारंभिक अंक गणित एवं तर्क, सर्क, तर्क शक्ति, सामान्य हिंदी, समसामयिकी, सामान्य जागरूकता, गद्य विश्लेषण एवं विवेचन, ग्राफ का विवेचन एवं विश्लेषण संबंधी सवाल पूछे जाएँगे। इसमें छः सवाल दस दस अंकों के होंगे, बाकी पाँच पाँच अंक के सवाल होंगे। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग शासन से मंजूरी मिलने के बाद पाठ्यक्रम को ऑनलाइन कर देगा, जिससे समूह गा की भर्ती में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को इसकी जानकारी मिल सके। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा परिणाम परसेंटाइल के आधार पर जारी किया जाएगा। इसके आधार पर भर्ती परीक्षा में अभ्यर्थियों को शामिल होने का मौका दिया जाएगा। कहाँ पे कितने पद खाली हैं इसका विवरण दिया गया है, देख लीजिए। सबसे महत्वपूर्ण चीज़, लेखपाल के सात हज़ार आठ सौ बयासी पद, बेसिक शिक्षा में एक हज़ार पचपन क्लर्कों की भर्ती, माध्यमिक शिक्षा में पाँच सौ क्लर्कों की भर्ती, उसके अलावा विभिन्न विभागों में सात हज़ार और तो सात आठ साढ़े आठ हज़ार यही हो गया सिर्फ जूनियर असिस्टेंट की भर्ती। लेखा परीक्षक के तेरह सौ तीन यानी कि अकाउंटेंट के तेरह सौ तीन पद होंगे, वीडियो के सोलह सौ अट्ठावन पद, परिवार कल्याण में नौ हज़ार दो सौ बाईस पद, बाल विकास पुष्टाहार में तीन हज़ार चार सौ अड़तालीस पद होंगे। नगर निकाय की बात करें तो यहाँ पे तीन सौ तिरासी पद हैं, इसमें पदों की संख्या बढ़ चुकी है। विभिन्न विभागों की विशिष्ट जरूरतों व सेवा नियमावली के प्रावधान के अनुसार पीईटी स्कोर के आधार पर शॉर्ट लिस्ट किए गए अभ्यर्थियों के लिए मुख्य परीक्षा, कौशल परीक्षा या शारीरिक परीक्षा कराई जाएगी।
तो हम बता दें कि जिन भर्तियों में टाइपिंग है, स्टेनोग्राफर है या फिजिकल जिन भर्तियों में होगी उनकी परीक्षा नहीं होगी, वो सिर्फ पेट के पीईटी के आधार पर शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे, यानी कि उनको पीईटी देना पड़ेगा, उसके बाद उनको फिजिकल या टाइपिंग टेस्ट है तो टाइपिंग टेस्ट या फिर अन्य कौशल परीक्षा आपको जो भी होगी वो देने के बाद आप डायरेक्ट रिक्रूटमेंट हो सकते हैं, आपको मुख्य परीक्षा नहीं देनी पड़ेगी। तो ये बड़ी अपडेट रही उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से संबंधित आज की। उम्मीद है कि इसी सप्ताह आपको UPSSSC के द्वारा PET का विज्ञापन देखने को मिल जाएगा। ये रही अपडेट। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।